यूपी में सबसे बड़े Defence expo का आगाज। 9 फरवरी तक दुनिया देखेगी भारत की ताकत। अवध की जमी पर टैंक, मिसाइल, तोप, दुश्मन का निकला दम, पाक के उड़े होश। Lucknow में दिखा देश का जोर, सरहदों के पार मच गया शोर। शस्त्र शक्ति।
तो नमस्कार, आप देख रहे हैं हमारी खास पेशकश शस्त्र शक्ति। मैं हूं आपके साथ कुलदीप सिंह पठानिया। एशिया के सबसे बड़े Defence expo का आगाज हो चुका है। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने Lucknow में Defence expo का उद्घाटन किया, जिसके बाद अब 9 फरवरी तक दुनिया भारत की ताकत देखेगी। लेकिन शस्त्र शक्ति के बीच जब पीएम मोदी हथियारों को बारीकी से देख रहे थे, तब एक वक्त ऐसा आया जब मोदी का एक अंदाज बहुत कुछ कह गया। वो अंदाज क्या था, ये जानने के लिए देखते रहिए शस्त्र शक्ति। तो जब से Narendra Modi प्रधानमंत्री बने हैं, तब से कुछ ना कुछ ऐसा बड़ा करते हैं जिसे कोई भूल नहीं सकता। Lucknow में मौका था Defence expo का, लेकिन इस दौरान जब एक राइफल पर मोदी की नजर पड़ी तो उन्होंने उस राइफल से निशाना साधा और इशारों ही इशारों में दुश्मनों को बताया कि वक्त पड़ने पर वो कुछ भी कर सकते हैं, क्योंकि पिछले साल सेना की टैंक की सवारी और अब की बार हाथों में राइफल देश के दुश्मनों के लिए सख्त संदेश है।
Defence expo में पीएम मोदी का रेनबो अवतार। मोदी के हाथ में गन, पाकिस्तान को टेंशन। कभी टैंक पर सवार, कभी निशाने पर दुश्मन। पीएम मोदी की शस्त्र शक्ति।
जवानों में और बढ़ी देशभक्ति। शौर्य दिखाने का वक्त हो और प्रधानमंत्री Narendra Modi मौजूद हों तो भला शक्ति प्रदर्शन हो नहीं, ऐसा कैसे हो सकता है। Defence expo के शानदार उद्घाटन के बाद जब प्रधानमंत्री देश के बाहुबली हथियारों को देखने पहुंचे तो एक एक शस्त्र को मोदी बेहद ध्यान से देख रहे थे। टैंक हो, तोप हो, मिसाइलें हो, जहाज हो, सब पर प्रधानमंत्री मोदी की पैनी नजर थी। वर्चुअल राइफल सिस्टम को परखने के लिए खुद प्रधानमंत्री मोदी ने भी निशाना साधा। बिना गोली खर्च किए ही उन्होंने इस वर्चुअल राइफल से एक के बाद एक कई निशाने लगाए।
इसी तरह प्रधानमंत्री, अब देखिए राइफल चलाने की ट्रेनिंग भी आप किसी को हर्ट किए बगैर, बुलेट बर्बाद किए बगैर कर सकते हैं। आप बचत भी कर सकते हैं और निशाना लगाने की पूरी ट्रेनिंग भी मिल जाती है।
प्रधानमंत्री मोदी ने प्रदर्शनी में मौजूद एक रोबोट से भी हाथ मिलाया और अधिकारियों से अत्याधुनिक हथियारों की बारीकी को जाना। जब प्रधानमंत्री मोदी वर्चुअल राइफल सिस्टम के पास पहुंचे तो काफी देर तक पहले वहीं रुके। उनके साथ मौजूद अधिकारियों ने पीएम को पूरी प्रक्रिया समझाई तो वो खुद को रोक नहीं पाए। उन्होंने वर्चुअल राइफल उठाई और खुद भी कई गोलियां चलाकर इसकी टेस्टिंग कर डाली। दरअसल वर्चुअल शूटिंग रेंज विज्ञान की वो करामात है जहां बिना गोलियां बर्बाद किए निशाना लगा सकते हैं और अपनी क्षमता भी जांच सकते हैं। सैनिकों के लिए ये ट्रेनिंग बेहद जरूरी होती है। वर्चुअल शूटिंग रेंज में निशानेबाजी या सैनिक बिना जंग में गए युद्ध जैसा रोमांच महसूस कर सकते हैं।
और अपने युद्ध कौशल का आकलन भी कर सकते हैं। एक रोमांचक अनुभव में प्रधानमंत्री मोदी ने यहां पर अपने हाथ में राइफल थामी और खुद निशाना लगाया। ऐसा नहीं है कि प्रधानमंत्री मोदी के हाथों में पहली बार कोई अस्त्र शस्त्र आया हो। इससे पहले भी पीएम मोदी 2019 की शुरुआत में गुजरात के सूरत में सेना के हथियारों में दिलचस्पी दिखा चुके थे। सूरत में प्रधानमंत्री मोदी K9 Braj tank की सवारी करते दिखे। मोदी ने सूरत के हजीरा LNDT में तैयार सेना के सबसे शक्तिशाली K9 Braj tank देश को समर्पित किया। इसके बाद खुद प्रधानमंत्री ने इस टैंक की सवारी कर इसका जायजा भी लिया था। मेक इन इंडिया के तहत बने इस टैंक से सेना की ताकत बहुत बढ़ी और प्रधानमंत्री मोदी के इस अलग अंदाज को देखकर भले ही विपक्षियों ने निशाना साधा हो, लेकिन देश के प्रधानमंत्री जब इस तरह दिखते हैं तो यकीनन जवानों का हौसला बढ़ता है और मजबूत होता है। 2019 में टैंक की सवारी के बाद जब 2020 में मोदी के हाथों में राइफल दुश्मनों के लिए बहुत बड़ा संदेश है। हथियारों की टेस्टिंग के बाद जब Lucknow के वृंदावन मैदान में प्रधानमंत्री मोदी और सीएम योगी पहुंचे तो जमीन से लेकर आसमान तक किस तरह शक्ति प्रदर्शन हुआ ये हम आपको आगे दिखाएंगे। लेकिन ऐसी तस्वीरें देखकर यकीनन देशवासियों का सीना 56 इंच का हो गया होगा, तो दुश्मनों का बुजदिल सीना थर-थर कांप रहा होगा। तो देखते रहिए शस्त्र शक्ति। Bureau report, R9 TV, Uttar Pradesh, Uttarakhand.
Rifle चलाने के बाद जब प्रधानमंत्री सेना की ताकत देखने पहुंचे तो इस दौरान आसमान से लेकर जमीन तक भारत की धमक थी और दुश्मन इसे देखकर डरे नहीं, ऐसा हो ही नहीं सकता।
दुश्मनों देखो आसमान, भारत की शक्ति और उड़ान, जमीन पर भी सेना की शान, प्रधानमंत्री का इशारों ही इशारों में ऐलान। जमीन हो, आसमान हो या फिर जल हो, भारत की शक्ति हर जगह लगातार बढ़ती जा रही है और यही वजह है कि जिसके चलते दुनिया भर के देश भारत के साथ हाथ से हाथ मिलाकर चलते हैं। और जब बात रक्षा की हो, शक्ति दिखाने की हो, तो भला भारत किसी देश से पीछे कैसे रह सकता है। Lucknow में आयोजित Defence expo में हथियारों का शक्ति प्रदर्शन देखने मुख्यमंत्री yogi adityanath और प्रधानमंत्री Narendra Modi वृंदावन मैदान पहुंचे। प्रधानमंत्री की मौजूदगी में भारत ने दुनिया के सामने दम दिखाना शुरू किया। सबसे पहले आसमान में कुछ जंगी जहाजों ने अपने करतब दिखाए और इसके बाद सुखोई 30 से लेकर Chinook fighter jets के जलवों से मैदान में मौजूद लोग हर पल गर्व महसूस करते रहे। आगे हम आपको फाइटर जेट्स की शक्ति दिखाएंगे। इससे पहले आपको बता दें, वृंदावन मैदान में थल सेना के हथियारों में Pinaka multi barrel rocket launcher और धनुष तोप के अलावा integrated multi function sight, ISAF laser, night vision devices, border surveillance system समेत कई हथियारों का शक्ति प्रदर्शन हुआ। ये सब आपको दिखाएंगे, लेकिन इससे पहले नजरें आसमान की तरफ कर लीजिए, क्योंकि भारत के फाइटर जेट्स अपनी शक्ति दिखाने जा रहे हैं। Sukhoi 30 MKI Jaguar fighters plane, Chinook और चीता हेलीकॉप्टर्स ने उड़ान भरी। सबसे पहले चिनूक को देखिए, जिसे हाल ही में भारतीय वायुसेना में शामिल किया गया है।
चिनूक हेलीकॉप्टर अब आप सभी के समक्ष प्रदर्शित किया जा रहा है, जिसे हाल ही में भारतीय वायुसेना ने अपने युद्धक बेड़े में शामिल किया है। दो रोटर वाले इस विमान से भारतीय वायुसेना अपनी सहयोगी सेनाओं की मदद के लिए और अधिक त्वरित कार्रवाई करने में सक्षम एवं निपुण हो गई है।
Coming in next is the heavy lift twin rotor chopper, the mighty Chinook, manufactured by Boeing. It can carry a maximum payload of 11 tons and up to 55 soldiers. It's the only helicopter in the world to carry multiple underslung load, and it can also land on water. It's captained by Group Captain Siddharth Rawat.
चाहे पैरों से नाग बरसे, चाहे अंबर से आग लिपटे, चाहे पैरों से नाग पाएगा जो लक्ष्य है तेरा, लक्ष्य तो हर हाल में पाना है।
चिनूक के बाद आसमान में दो और हेलीकॉप्टर्स के करतब को भी लोग देखकर दंग रह गए।
Group captain Prashant Grover. देवियों एवं सज्जनों, प्रस्तुत है Surya Kiran aerobatic team. There, ladies and gentlemen, to your front, the team has pulled up for a loop in diamond formation. This diamond is dedicated.
और इसके बाद बारी आती है भारतीय सेना के उन जहाजों की जिन्हें देखकर लोग देखते ही रह गए। देखने में बेहद खूबसूरत, लेकिन युद्ध के दौरान मैदान में बेहद खतरनाक।
आपकी दाहिनी ओर यानी 2 o'clock की दिशा से आते हुए नजर आएगी सूर्य किरण टीम फलक्रम फॉर्मेशन में। इस फॉर्मेशन में आप टीम को MiG-29 विमान की आकृति में देख सकेंगे। MiG-29 is the latest aircraft to be upgraded in India. Ladies and gentlemen, from your 2 o'clock, the team is rolling in fulcrum formation.
वहीं जब आसमान में C-17 की गड़गड़ाहट हुई तो नजरें एकदम थम सी गईं। भारी भरकम और शानदार C-17 की उड़ान दुश्मनों की जुबान बंद करने के लिए काफी थी।
The C-17 is a large transport aircraft that gives us strategic capability. With extended ranges and larger payload capacities, it can operate from unprepared services, making it a truly strategic force multiplier. The C-17 is being flown by Wing Commander Sachin Sood, and the Su-30s are being flown by Squadron Leader Deswal and Squadron Leader Deepak.
इन सब के जगुआर और सुखोई के बाद तेजस के रंग ने तो सबका मन मोह लिया।
भारत में ही एक विश्व स्तरीय लड़ाकू विमान का निर्माण संभव हो सका। देवियों एवं सज्जनों, आपकी बाईं ओर 10 o'clock से तेजस फॉर्मेशन।
हम चलते हैं जब ऐसे तो दिल दुश्मन के हिलते हैं, अब तो हमें आगे बढ़ते हैं रहना।
आज हर
आसमान के बाद जब बारी जमीन की आई तो तोप और टैंकों के साथ सैनिकों ने वो पराक्रम दिखाया जिसके बलबूते हम वाकई सुरक्षित हैं। Bureau report, R9 TV, Uttar Pradesh, Uttarakhand. तो 9 फरवरी तक defence expo का आयोजन है। Defence expo का आगाज शानदार तरीके से हुआ। इसके बाद प्रधानमंत्री मोदी, रक्षा मंत्री rajnath singh और मुख्यमंत्री yogi adityanath ने इस दौरान क्या क्या कहा, इस रिपोर्ट में देखिए।
एशिया के सबसे बड़े defence expo का आगाज उत्तर प्रदेश की राजधानी Lucknow में बेहद ही शानदार तरीके से किया गया। मुख्यमंत्री yogi adityanath, राज्यपाल आनंदीबेन पटेल, Lucknow से सांसद और रक्षा मंत्री rajnath singh की मौजूदगी में प्रधानमंत्री मोदी ने 11वें Defence expo का उद्घाटन किया। 5 से 9 फरवरी तक चलने वाले इस मेले में 70 देशों की रक्षा उपकरण बनाने वाली 172 और भारत की कई कंपनियां शामिल हैं। एशिया की सबसे बड़ी रक्षा प्रदर्शनी में 40 देशों के रक्षा मंत्री भी शामिल हुए हैं।
इस साल Defence expo जिस बड़े पैमाने पर आयोजित किया जा रहा है, वह Defence expo के एक दशक के अपने इतिहास में बेजोड़ है और यह आयोजन 40 देशों के defence minister, 172 से ज़्यादा फॉरेन फॉर्म्स तथा 1000 के आसपास एग्जीबिटर्स की मौजूदगी से भव्यता की नई बुलंदियों को छू चुका है।
साथ ही India Africa defence ministers conclave का भी आयोजन इस बात का सबूत है कि defence expo technological innovation और बिजनेस अपॉर्चुनिटी को एक साथ लाने और जोड़ने के लिहाज से कितना बड़ा और अहम प्लेटफॉर्म बन गया है।
रक्षा मंत्री rajnath singh ने defence expo में और क्या क्या कहा ये बताएं। इससे पहले आपको बता दें कि पहले defence expo दिल्ली में होता था। मोदी सरकार के दौरान हुए सभी defence expo रक्षा मंत्रियों के गृह राज्य में हुए। इस बार का defence expo अपने आप में अनोखा और अद्भुत है, क्योंकि रक्षा के मामले में भारत लगातार बड़ा बाजार बनता जा रहा है। वहीं इन सब के बीच rajnath singh इस बात का जिक्र करना भी नहीं भूले कि भारत अब पहले से कहीं ज्यादा मजबूत है और भारत के साथ दुनिया भर के देश आ रहे हैं।
डिफेंस एक्सपोर्ट जो 2017-2018 में अप्रॉक्सीमेटली 4,500 करोड़ के थे, अब वह बढ़कर 2018-2019 में 10,700 करोड़ पहुंच चुके हैं। और इसके अलावा इस प्रयास में Indian private sector की भी भागीदारी लगातार बढ़ रही है। लगभग 50 कंपनियों ने पहले ही इस क्षेत्र में महत्वपूर्ण कंट्रीब्यूशन दिया हुआ है और यह संख्या निरंतर तेजी के साथ बढ़ रही है। हम मेक इन इंडिया और ऑफसेट पॉलिसी के माध्यम से अपने डिफेंस प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए भी पूरी निष्ठा से काम कर रहे हैं।
Defence expo के आगाज के वक्त राज्य के मुख्यमंत्री yogi adityanath की मौजूदगी कई मायनों में महत्वपूर्ण थी, क्योंकि yogi adityanath की बदौलत ही उत्तर प्रदेश में ये बड़ा defence expo हो सका, जिसे दुनिया कई दिनों तक देखती रहेगी।
Defence expo 2020 ने उन संभावनाओं को एक नई ऊंचाइयां दी हैं। खासतौर पर मुझे बताते हुए प्रसन्नता है कि इस दौरान 23 MOU Uttar Pradesh सरकार के साथ यहां पर होने जा रहे हैं, जिनके माध्यम से 50,000 करोड़ रुपए से अधिक का निवेश उत्तर प्रदेश के अंदर संभावित होने जा रहा है और इसके माध्यम से 3 लाख से अधिक रोजगार की संभावनाएं उत्तर प्रदेश के अंदर पैदा होंगी। उत्तर प्रदेश के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए आदरणीय प्रधानमंत्री जी के मार्गदर्शन में उत्तर प्रदेश सरकार ने तेजी के साथ कार्य करना प्रारंभ किया है।
हालांकि इस defence expo में प्रधानमंत्री मोदी पर सबकी नजर थी, क्योंकि रक्षा क्षेत्र में प्रधानमंत्री मोदी ने वो सब किया है जिससे भारत की ताकत और बढ़ी है। मोदी जब मंच पर पहुंचे तो उन्होंने कहा कि ये defence expo दुनिया के भारत के प्रति विश्वास को दर्शाता है।
आर्टिलरी गन्स हो, एयरक्राफ्ट कैरियर हो, फ्रिगेट हो, सबमरीन हो, लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट हो, कॉम्बैट हेलीकॉप्टर्स हो, ऐसे अनेक साजो सामान आज भारत में ही बन रहे हैं। साथियों, आज भारत अपनी आवश्यकताओं के लिए आधुनिक अस्त्र शस्त्र का निर्माण तो कर ही रहा है, ग्लोबल डिफेंस एक्सपोर्ट में भी अपना शेयर बढ़ रहा है।
इसके साथ ही प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि दुनिया में भारत एक सशक्त भूमिका लेकर आगे बढ़ रहा है। भारत रक्षा और सुरक्षा करने के साथ साथ देश के युवाओं के लिए बड़ा अवसर है।
कि भारत दुनिया का सबसे बड़ा आर्म्स इंपोर्टर बन गया। दुनिया की दूसरी बड़ी आबादी, दुनिया की दूसरी बड़ी सेना और दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र कब तक सिर्फ और सिर्फ इंपोर्ट के भरोसे रह सकता था? यही नहीं, डिफेंस इंपोर्ट से भारत का इंपोर्ट बिल भी निरंतर बढ़ता जा रहा था। अगर इंपोर्ट की नीति पर ही हम काम करते रहते तो $5 ट्रिलियन इकोनॉमी का ड्रीम भी देश कैसे देख पाता। भारत के युवाओं के लिए डिफेंस सेक्टर में लाखों नए रोजगार के निर्माण का सपना कैसे पूरा हो सकता।
जिस तरह से भारत रक्षा क्षेत्र में लगातार आगे बढ़ रहा है, वो यकीनन देश के लिए गर्व की बात है। और अगर इसी तरह बड़े बड़े आयोजन भारत में होते रहे तो यकीन मानिए भारत से टकराने की कोशिश कोई नहीं कर सकता है। Bureau report, R9 TV, Uttar Pradesh, Uttarakhand.
तो हमारी खास पेशकश शस्त्र शक्ति में फिलहाल के लिए इतना ही। बने रहिए R9 TV के साथ सिर्फ खबर के लिए। नमस्कार।